आज हम लोग पढ़ने वाले हैं अध्धाय चार रसायन में कच्छा बारवी का बहुंच इंपोर्टन टॉपिक रसायनिक बलगेतिकी और इसके साथ में आपको और वी कुछ बाते बताऊंगा हम लोग आज से क्लास फेल्ड का अध्धाय नमबर चार चलू करने वाले हैं और इसको लाइन से हम लोग क्या करेंगे पूरा कंप्लेट करेंगे तो मैं सबसे पहले आपको जो चेप्टर का नाम है रसायनिक बलगेतिकी इसे हम लोग इंग्लिस में केमिकल कानेक्टिक्स कहते हैं मैं उसके बारे में आपको परिभासित बताता हूं परिभासित करता हूं ठीक है जैसे कि हम लोग पढ़ते हैं रसायन ठीक है हम लोग पढ़ते हैं यानि केमिस्ट्री पढ़ते हैं इतना तो बात समझ में आता है फिर इस केमिस्ट्री पढ़ते ना ठीक है अब रसायन की भी तीन सा बहुतिक रशायन अधिक होता है कारवनिक रशायन करवनिक रशायन के इंतर करते हैं रशायनिक उश्मागतिक की जो टॉपिक आता है बहुतिक रशायनिक रशंद्य बढ़र आता है इसको बहुतिक रशायन के साखा इक साखा है इसको मालूब पेड़ है इसकी साखा है भौतिक रसायन की वह साखा जिसके अंतरगत रसायनिक अभिक्रियाओं की गती या दर या वेग तथा रसायनिक अभिक्रियाओं की क्रियाओं की क्रियाविधी तथा उस रसायन की साखा को रसायनिक बल्गति की कहा जाता है ठीक है अब मैं आपको रसायनिक बल्गति की सब्द की उद्पत्ती बता जेता हूँ ठीक है यह जो है ग्रिक भासा के कैनेसिस सब्द से आया हुआ है ठीक है बल्गति की वर्ड जो आया है इसका अर्थ होता है इसका अर्थ जो होता है वो गती ही होता है से इतना आपको यार्थ न है ग्रीक भासा के कैनेसित सब्द से आया हुआ है जिसका अर्थ या माइना क्या होता है गती होता है इतना आपको प्रषाइनिक बढ़ियरे के बारे में डारज हो चीए तो आप इतना नोट कर सकते हैं अब मैं इसको मिटा देने वाला हूं प्रिय यह पहलेखिए देघ्र सांच प्रकार होते हैं जो पहला प्रकार है वो बंद अरट्र मध्यम मध्यम अविक्रिया तो देखो अगर मैं इनकी तोड़ी-दोड़ी परिभास्ता बता रहेता हूं तीर अविक्रिया नाम से इसी अविक्रिया चो बहुती तीवर गती सी होता हो यह जो पलक जबकते ही हो जाता हो इस टैपके अविक्रिया को मूँ क्या बोलते है ती वर अविक्रिया कहते हैं शुआ है दूसरे और बनना आपके पास अगर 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 आपने इसमें आप लोग न को मिलाते हो तो क्या होता है एक्जांपल को आप लोग को आप लोग को समझाता हूं हैं बढर को आपको अपको तो कि ना तो मन्त विक्से होगी जो क्या हो बीच में हो याने कि जैसे की एक मिडिन लगे ऐसा क्या बोलते हैं मध्यान दिकर करते हैं जैसे एक्जाम्बल के लिए लिए एस्टू ओटो का दिवीटन का होता है यह तूटता है audio तो में और हुटो में होता है जल और oxygen ग्रॉस को करते हैं यह क्या होता है तो इसके विक्रम होने ज्यादा समय भी लगता ज्यादा अधिक समय भी नहीं तो मैं रखते हैं थिए होती है डिए तो समाझे आङे बढ़ते हैं कि और आव अवपिख वेग सा विख अब inefficient का वेक करð दें क्या बहुत है है अब कि रखनी का विक रिखनी का विकरत है माल लोग कि रखनी का विक्रिया है अभिकारक से क्या बर रहा है उसको पाठ करनी मान होता है तब प्लब मिला करें क्या बोलते हैं अबिकारा को इंगलिज में रियक्टेंट बोलते हूझ ये भी आपको थोड़ा याद रचना है रियक्टेंट जो बोलते हैं तो कभी-कभी मैं अगर ऐसा लिख दू जो डियक्टार आर आर से पी ब्रहा है करके तो आप समझ जाना कि वह कि समय इधा लिक्राओं में पराराम में पर अभिकारा की मात्रा मेरे पास दस किलोग्राम की थी ठीक है उस टाइम पर बना नहीं था ठीक है ऐसे वह सच्छा है मैं एक्जामपल समझा रहा हूं भी अपको ठीक है अब क्या और यह एक सिकंड जैसी हुआ माल लो इसका दो किल होगर के प्ररिक्ट बन गया ठीक है यानि आट किलोग्राम मैं इसमय की क्ड़ाते ही हां दो सेकंड हुआ फिर थिकर हुस Stallum हो जाएगी इस्टू बढ़ाते जाना है ओगी इधर से करवर्ट हो के इधर जा रही है धी व्रबर पूर सेकंड पे क्या होंगे यह दो किलोग्राम हो गया और यह कितना अपना room 8 kgुकि नहीं यह प्रिवारा पूआ होगा तदा ने होता है कि पे"- कि यह कर लिया हैं तो इससे मैं आपको यह बता रहा हुआ हुआ है आप क्या दिख रहे हो समय की सब्धिक्र होताओ ऑपको मैं राइट हैं इस विए उди अधा होती है फिसका हम लोगई मतर ही बोलते हैं जा फिर आप सक्री द्रवाण भी बोल स्क्री अर्माट्र बुखते हो या फी God करते हैं और इनका जो Мात्रक होता है मात्रक वह म ZweshBraven Uh yes कुछ बात है आकू नोड़स के लिए आपको यारटना क्षए में अभी हम लोग क्या चल रहे हैं अभिक्रिया का वेख चल रहे हैं वेख को पढ़ने वाले हैं तो देखो समय के सपिक्ष क्या हो रहा है अभिकारा की सानाता में क्या हो रही है सानाता मात्रा में कमी हो रही है और उत्पात की सानाता में क्या हो रही है विद्धी हो रही है तो सायनिक अभी किया कि दर या वेग कहते हैं ठीक है इसका मैं फार्मूला बता जाता हूं आपको ठीक है फार्मूला यह बनने वाला जैसे कि मैंने बोला आपने अगर लेमत में वेग पढ़ा होगा वेग तो पढ़े होंगे ना तो वेग का सुतर क्या रिखते थे वेग पढ़े तो विकारक या फिर कुछ पाता है अगर ने मैं ऐसे करके शाब को समझने है सानलता है और बटे संयनत्र क्वा को अबिक्रिया कि वेक को आ रहते हैं तो मैं लिखता हूं तो मैं लिखूंगा अबिकारह मतलब क्या है परिवर्थन अबिकारह की केलिए सब्क्राइबूंगा है और वाइन के लिए इसलिए दे रहा हूँ क्यों कि इसमें अब विकारा की स那我們 क्या हो रही है और इसी होग सकते हैं धॉस पाद की सांसर पाइं और यह है, Top प्रिबरतन ने कमी या उठ्पात की सानता में परिवर्थन बोल दो परिवर्थन में कमी या व्रिद्धी दर रहता है तो उसको क्या करते हैं उस अभिक्रिया का वेक कहते हैं है यह मैंने आपको सुतर लिख दिया है और यह हिंदी सुत्र हो गया इस प्रकार्ट से आप क्या करते हो इसका बिक्रिया का बेग लिखते हो एसा है खुल वड यहां पर जोड़ना पड़ेगा आप लोग और यहां पे जोढना पड़ेगा कुल सम्यांतरा सठीह ऐसा करके सुत्र वही रहेगा यह जो एपको बता रहा होता है ऐसा भी लिसक्ते बिलंद ओकर आया कि कि को उपर से बोननाके किसी अभिक्रिया में कुल अभिकारत की सांदरता या कुल उत्पाद की सांदरता तथा करके नीचे responses के अनुपात को इहां पर या बोनना बहुत कॉंध इंपोर्टेंट है यoure तो आप देख नब उत्पार को के अनुपात की को क्या बोलना है अमिपात को इस अबिक्रिया का अउसाद करते हैं इसे ऑब अब इस आपको शोड़ा सा चंजिस करूं में ероल wrench पर डूटुकिया का यहाँ पर एससा था अब में आपको यहीश क्रिकते हो इसी को में को आपको अब अच्छने के कर करके आपको कुम Jae रेकलिया का ताक्षनिक रेक प्रस्ट बोल आजा है तो यह अब रिष्ट नहीं करना है यह तो देलटड़ा वाला पार्ट लेकर रहा है इसको आपको डीदी लिग देना ना है ठीक है और कुछ निहीं करना है तो माइनस दी आर बटे डीटी या फिर आप लिक सकते हो इस पा से बोलो गया नीचे से समय के सपेक्ष दुरों में क्या हो रहा है समय के सपेक्ष अभिकारक या उत्पाद की आउकलन को क्या करते हैं अब अब मैं आपको किसी अभिक्रिया के लिए अभिक्रिया अभिक्रिया यह है कि माल लो दो ए से समझ दो तीन बी बर रहा है और कोश्चन यह है कोश्चन यहां यहां पर इसका ताक्षनी क्विक लिखना है ताक्षनी क्विक पकड़ना है अभिकारक के लिए अभिकारक के लिए आपको डी लगाना रहता है और इसी को बड़ाबर करके उच्पास लिखोगी यह अभिकारक की इसाफ से बात हुआ अभिकारा के साथ से अब उत्पार पर लिखो के तो डी बटी बी बटे ठीक ठीक है और यहाँ पर प्लस लिखना अब एक बाच और धार रगना जो हम लोग अभिकारा को जाओ इत्पार दोनों को लिए अगर आप अभिक्रिया का वेग लिखते होगी दुनों के अधार पर गोड़न ही कलता है दुनों के होता है परिवर्थन होता है अंफ Ist must संबीकणा बूंति नाम देते है इनको आपको क्या करना है बटे में बटे में डालना है एक के बटे में डालना है इं घॉन सामी के दो है तो है अभिकारा के दो है यहाँ प् toute एं को कि यहां पर द्हार कि ऐख रिखने समय क्या करते हैं तो यह प्रकार से कंट से ओलेगा यह इस च्छी लिए अगर मि मुछ करके अगर अने बोलता अभी पंश्था कर पुष्था यह बटे घंगता इनकेस ze बहत से बस इतना ही काम करते है ठाक्षणिक देख के लिए रियात है बाकी कोई भी देहिगागर पूछता है आपको ताब वहां पे देल्टा लिखना बाकी रस्मिकडव मित्री गुड़ां को क्या करना बटेम लिखना है याद रिखना है अभी गारक के लिए मानध लिखते हैं सामने में को कि अभिकाय की सानाता में कमी हो रही होती है उद्पात की अगर आपको ये वीडियो समझ में नहीं आया होगा तो आप इस वीडियो को रिवाइंड करके देख सकते हैं अगले वीडियो का इंतिजार कीजिए धन्यवाद